नमस्ते छात्रों, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में कल्याणी के चालुक्य वंश और इस वंश की जानकारी के जो स्रोत हैं उनके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, जो चालुक्य वंश है उसके बारे में हमने काफ़ी कुछ पढ़ लिया है और जो बादामी या वातापी के चालुक्य थे, आपके वेंगी के चालुक्य थे, इनके बारे में भी हमने आपको पढ़ा दिया है। अब जो एक और शाखा थी चालुक्यों की वह है कल्याणी के चालुक्य। इनके बारे में हमने अभी ये पहला वीडियो ही बनाया है और इसके शासकों के बारे में भी हम आपको आगे पढ़ाएँगे। तो देखिएगा, जो चालुक्य राजवंश है दक्षिण भारत का एक महत्वपूर्ण राजवंश था जिसने कर्नाटक में अपना शासन किया था। और जो चालुक्य राजवंश है इसकी तीन शाखाएँ थी, बादामी या वातापी के चालुक्य, जो चालुक्यों की मूल शाखा थी और इनकी राजधानी वातापी और बादामी थी। और फिर शाखा आती है आपकी वेंगी के चालुक्य, जो पूर्वी चालुक्य थे और ये आंध्र प्रदेश में थे और इनकी जो स्थापना है वह है पुलकेशिन सेकंड के भाई कुब्ज विष्णुवर्धन ने इसकी स्थापना की थी। और फिर आपका आता है कल्याणी के जो चालुक्य हैं वो, और इनको पश्चिमी चालुक्य भी कहा गया है। और ये पश्चिमी बंगाल, केरल वगैरह इधर इनका साम्राज्य विस्तार था। और इसकी जो कल्याणी के चालुक्य वन है इनकी स्थापना तैलप सेकंड ने की थी, जिसने राष्ट्रकूट शासक कर्क द्वितीय को हराकर कल्याणी में चालुक्य राजवंश की स्थापना की थी। और जो वातापी के चालुक्य हैं उनका जो संस्थापक करता है वह पुलकेशिन फर्स्ट था। ठीक है, अब देखिएगा होता क्या है कि जो ये राष्ट्रकूट लोग हैं ये पहले चालुक्यों के ही सामंत थे, लेकिन ये क्या करते हैं कि बादामी के जो चालु अंतिम चालुक्य शासक कीर्तिवर्मा सेकंड को हरा देते हैं और फिर वहां पर ये खुद का साम्राज्य स्थापित कर लेते हैं। और जो ये आपके वेंगी के चालुक्य हैं इनसे इनकी राष्ट्रकूटों की लड़ाई होती है और लास्ट में ये वेंगी पर भी अपना अधिकार कर लेते हैं। कौन? राष्ट्रकूट। और वेंगी का जो चालु चालुक्य है साम्राज्य है वह है चोल साम्राज्य में मिल जाता है, ठीक है, शामिल हो जाता है। और जो बादामी के चालुक्य थे इनकी लड़ाई जो दक्षिण का महत्वपूर्ण राजवंश था पल्लव राजवंश उसके साथ होती है। और वेंगी के चालुक्यों की राष्ट्रकूटों के साथ होती है, चोलों के साथ होती है। और इसी प्रकार से जो कल्याणी के चालुक्य हैं इनकी इनका आमना सामना भी राष्ट्रकूटों, चोलों, परमारों इनसे होता है। तो ये देखिएगा कि भाई जो दक्षिण भारत में जो महान राजवंश थे कौन कौन से थे? पल्लव राजवंश है, राष्ट्रकूट हैं, चोल है, इन सभी से चालुक्यों की लड़ाई हुई थी। ठीक है, और लास्ट में क्या होता है कि राष्ट्रकूट राजवंश वह जीत जाता है और जो चालुक्य हैं वो उनके सामंत हो जाते हैं। लेकिन राष्ट्रकूटों में भी क्या होता है कि धीरे धीरे राष्ट्रकूट राजवंश में भी मतलब जो है आपसी लड़ाइयाँ होती हैं तो इससे क्या है कि वहाँ की जो स्थिति है वह एकदम से अस्थिर हो जाती है, अर्थात राष्ट्रकूट राजवंश है वह कमजोर हो जाता है। और फिर अंत में क्या होता है कि वहाँ जो चालुक्य सामंत था तैलप सेकंड, वह मौका पाके और फिर कर्क सेकंड को हरा देता है और फिर से वहाँ पे चालुक्य राजवंश की स्थापना करता है। और यही था आपका कल्याणी के का चालुक्य राजवंश, ठीक है। इसी के बारे में हम इस वीडियो में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, होता क्या है कि जो कल्याणी है इसका जो मूल स्थान है वह केरल था और दसवीं शताब्दी के अंत में कल्याणी में भी चालुक्यों की एक शाखा का उत्कर्ष हुआ था। इस समय दक्षिण की जो राजनीतिक स्थिति है उसमें निरंतर परिवर्तन हो रहे थे। मालवा के परमार शासकों के निरंतर आक्रमणों के कारण जो राष्ट्रकूट साम्राज्य है वह जर्जर हो गया था, अर्थात कमजोर हो गया था। और जो कृष्ण थर्ड है उसके जो दुर्बल उत्तराधिकारी थे खेटिग्गा और कर्क सेकंड, ये राष्ट्रकूट राजवंश की सुरक्षा करने में असक्षम रहते हैं। और अंतिम राष्ट्रकूट शासक कृष्ण से, सॉरी, कर्क सेकंड होता है, उसके समय उसका ही सामंत चालुक्य वंशीय तैलप सेकंड, जिसको तैल भी कहा गया है, वह शक्तिशाली हो गया और उसने नौ सौ तिहत्तर चौहत्तर ईस्वी में तैलप सेकंड ने अपनी शक्ति और कूटनीति से राष्ट्रकूटों की राजधानी मान्य खेत पर अधिकार कर लिया और नए राजवंश की स्थापना की, जो कल्याणी के चालुक्य राजवंश के नाम से प्रसिद्ध हुआ। इन्हें ही पश्चिमी चालुक्यों के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो देखिएगा ये शॉर्ट सी स्टोरी है जिसके बारे में, जि, जिससे संबंधित कई क्वेश्चन एग्जाम में पूछे भी जाते हैं। तो देखिएगा कल्याणी के चालुक्य पश्चिमी चालुक्य भी कहलाते हैं। कल्याणी के चालुक्य वंश की स्थापना तैल सेकंड अर्थात तैलप ने की थी, जो राष्ट्रकूटों का चालुक्य सामंत था। तैलप ने राष्ट्रकूट शासक कर्क द्वितीय को हराया था, ठीक है। तो देखिए जो ये तैल सेकंड है ये चालुक्य शासक अय्यण तथा राष्ट्रकूट राजा कृष्ण सेकंड की देखिएगा होता क्या है कि जो चालुक्य शासक अय्यण है उसने और राष्ट्रकूट राजा कृष्ण सेकंड की पुत्री ने विवाह कर लिया था। और अय्यण के कोई पुत्र होता है विक्रमादित्य फोर्थ, जिसने कलचुरी राजा लक्ष्मण सेन की पुत्री बोंथा देवी से विवाह किया था। और जो विक्रमादित्य फोर्थ है इससे और बोंथा देवी है जो कलचुरी शासक लक्ष्मण सेन की पुत्री थी, इनसे एक संतान होती है जो तैलप सेकंड था, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि भाई तैलप सेकंड है, इसकी माता का नाम क्या था, बोंथा देवी, और ये कौन थी, यह है कलचुरी वंश के शासक लक्ष्मण सेन की पुत्री थी। और जो तैलप सेकंड है इसके पिता कौन थे, ये विक्रमादित्य फोर्थ था, ठीक है।
अब देखिएगा जो कल्याणी के पश्चिमी चालुक्य हैं, इनके इतिहास को जानने के क्या-क्या साधन हैं। तो देखिएगा इतिहास की जितनी भी चीजें हैं, जितनी भी जानकारी हमें प्राप्त होती है, हम विश्वास कर सकते हैं उन उस जानकारी प्राप्त करने के कई स्रोत हैं। उन्हीं स्रोतों में से ये जो कल्याणी के चालुक्य शासक हैं, इनके लिए भी जानकारी के कई स्रोत मिले हैं, जिनके आधार पर हम कई बातों पे विश्वास कर सकते हैं। ठीक है, तो कल्याणी के चालुक्य वंश का उदय राष्ट्रकूटों के पतन के बाद हुआ। ठीक है, तो राष्ट्रकूटों का उदय कब हुआ था? बादामी के चालुक्यों के पतन के साथ ही राष्ट्रकूटों का उदय होता है। और इधर ये जो है आपका वेंगी के चालुक्य, इनके साथ भी राष्ट्रकूटों की लड़ाई होती है। राष्ट्रकूट राजवंश शक्तिशाली रहता है, लेकिन धीरे धीरे क्या है कि इनमें आंतरिक जो गृह कलह है वो फैल जाती है राष्ट्रकूटों में, और फिर इन जो यहाँ पर राष्ट्रकूटों का पतन हो जाता है और कल्याणी के चालुक्य राजवंश का उदय होता है। इस वंश का इतिहास हम साहित्य तथा लेखों के आधार पर प्राप्त कर सकते हैं। साहित्य ग्रंथों में जैसे विलहण कृत विक्रमांक देवचरित है, वह सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। इससे इस वंश के सबसे प्रतापी शासक विक्रमादित्य षष्ठ के जीवन की तथा उसकी उपलब्धियों पर प्रकाश पड़ता है। तो देखिएगा विलहण, यह कल्याणी का जो चालुक्य वंशीय शासक था विक्रमादित्य षष्ठ, इसकी राजसभा में एक प्रसिद्ध राजकवि और विद्वान था और यह है कश्मीर का रहने वाला था। कौन? विलहण। विलहण की रचना का नाम क्या है? विक्रमांक देवचरित। ठीक है, अब देखिएगा विक्रमांक देव चरित के अलावा जो रन नाम का कोई विद्वान था उसके द्वारा लिखा गया गदायुद्ध है, उससे भी इस काल के सामाजिक जीवन की जानकारी प्राप्त होती है। इन सब के अलावा इस वंश के राजाओं तथा उनके सामंतों के जो कन्नड़ भाषा के लेख हैं उनसे भी तत्कालीन इतिहास पर प्रकाश पड़ता है। इन साक्ष्यों में उन्हें वातापी के चालुक्यों का वंशज तथा अयोध्या का मूलवासी बताया गया है। ठीक है, विक्रमादित्य षष्ठ के कैथोल लेख में कहा गया है कि 59 चालुक्य राजाओं ने अयोध्या में राज किया, फिर वे दक्षिण चले गए। जयसिंह वल्लभ ने राष्ट्रकूटों को पराजित कर अपने वंश का पुनरुद्धार किया था। गदायुद्ध में सत्याश्रय तथा जयसिंह को अयोध्या का शासक बताते हुए राष्ट्रकूटों को परास्त कर दक्षिण में चालुक्य वंश की स्थापना का श्रेय जयसिंह को दिया गया है। विक्रमांक देवचरित में कहा गया है कि पृथ्वी से नास्तिकता को समाप्त करने के लिए ब्रह्मा ने अपने चल्लुक अर्थात चुल्लू से एक वीर पुरुष को उत्पन्न किया। इसी ने चालुक्य वंश की स्थापना की। कल्याण लेख में भी ब्रह्मा को ही चालुक्यों का आदि पूर्वज कहा गया है। परवर्ती लेखों में इसका संबंध बादामी के चालुक्य वंश के साथ स्थापित करते हुए इसे विक्रमादित्य द्वितीय के छोटे भाई, जिसका नाम अज्ञात है अर्थात पता नहीं है, किंतु जिसकी उपाधि भीम पराक्रम की थी, का वंशज बताया गया है। चालुक्य कन्नड़ देश के मूल निवासी थे तथा अयोध्या के साथ उनका संबंध जोड़ना काल्पनिक लगता है। वे वातापी के चालुक्य कुल से ही संबंधित थे। तो देखिएगा, ये छोटी सी इंफॉर्मेशन थी इसमें कि भाई एक तो जो विक्रमांक देवचरित है, एक आपका जो ये रन का जो गद्दा युद्ध है, इन सबसे मतलब चालुक्यों के बारे में हमें पता लगता है। ठीक है, तो देखिएगा कल्याणी के चालुक्य हैं, बादामी के चालुक्य हैं, वेंगी के चालुक्य हैं, इन सभी ने अपने समय में अच्छे से राज किया था और कई राजा इनमें शक्तिशाली राजा हुए हैं। लेकिन जितने भी जो भी चालुक्य शासक हुए हैं उनमें जो सबसे प्रसिद्ध शाखा चालुक्यों की वह थी बादामी के चालुक्य, और इन चालुक्यों में सबसे ज़्यादा जो प्रतापी शासक था वह था आपका पुलकेशिन सेकंड, जो बादामी के चालुक्य वंश का शासक था, जिसने हर्षवर्धन को हराया था। फिर पल्लव शासक महेंद्र वर्मन, नरसिंह वर्मन, ठीक है, इनके समय में ये थे, नरसिंह वर्मन से हारता है और लास्ट में छह सौ बयालीस ईस्वी में ये खत्म भी हो जाता है। ठीक है, तो इससे संबंधित कई बार क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, तो वीडियोज को आप ध्यान से देखिएगा। आगे के वीडियो में हम आपको कल्याणी के चालुक्य शासकों के बारे में पढ़ाएंगे, तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।